एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Online English में स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम लोग कवर करेंगे दस नए vocabs को और याद करेंगे एक इजी ट्रिक के माध्यम से। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे वीडियो मैं रोज़ अपलोड करता रहता हूँ। और यदि आप चाहते हैं कि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले तो बेल आइकन को दबाना न भूलें। चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज की वीडियो का पहला जो वर्ड है वो है मोराल, और इसका मतलब है कॉन्फिडेंस या हौसला, ठीक है। मोराल इसका मीनिंग है कॉन्फिडेंस या हौसला, ठीक है। अब morale sounds like Murli, morale से हमने निकाला कीवर्ड मुरली, यानी कि मुरली वाले, ठीक है। मुरली वाले यानी कि श्री कृष्ण ने महाभारत में अर्जुन जी का हौसला बढ़ाया था, ठीक है, यानी कि उनका मोराल बढ़ाया था, कॉन्फिडेंस बढ़ाया था, ठीक है। मुरली वाले ने क्या किया था, अर्जुन जी का मोराल बढ़ाया था, यानी कि कॉन्फिडेंस बढ़ाया था, हौसला बढ़ाया था, ठीक है। बढ़ते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है आपका लेबोरियस। लेबोरियस और इसका मतलब है हार्ड वर्किंग, ठीक है। हम लोगों का जो नेक्स्ट वर्ड है वो है लेबोरियस और इसका मतलब है हार्ड वर्किंग यानी कि मेहनती, ठीक है। अब देखिए laborious sounds like labour, laborious से हमने निकाला लेबर, और लेबर कैसे होते हैं, वो लेबोरियस होते हैं, यानी कि हार्ड वर्किंग होते हैं, मेहनती होते हैं, ठीक है। लेबोरियस से हमने निकाला लेबर, और लेबर कैसे होते हैं, वो लेबोरियस होते हैं, हार्ड वर्किंग होते हैं, मेहनती होते हैं, ठीक है। चलते हैं अगले वर्ड वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है आपका एबॉर्टिव। एबॉर्टिव और इसका मतलब है अनसक्सेसफुल, फेल या असफल, ठीक है। हम लोगों का शब्द है एबॉर्टिव और इसका मतलब है असफल यानी कि फेल, ठीक है। अब देखिए कीवर्ड हम लोग इसे निकालते हैं अबॉर्टिव, अब और टीबी, अबॉर्टिव अब और टीबी, ठीक है। अब और टीवी देखोगे तो क्या हो जाओगे, अबॉर्टिव हो जाओगे, असफल हो जाओगे, फेल हो जाओगे, ठीक है। अबॉर्टिव से हमने निकाला अब और टीबी, ठीक है। यदि तुम और यदि अब तुम और टीवी देखोगे, अब और टीवी देखोगे तो क्या हो जाओगे, फेल हो जाओगे, असफल हो जाओगे, ठीक है। बढ़ते हैं अगले शब्द की तरफ। अगला शब्द है डिफर। डिफर और इसका मतलब है पोस्टपोन या स्थगित करना, ठीक है। हम लोगों का शब्द है डिफर और यह एक वर्ब है, इसका मीनिंग है पोस्टपोन या स्थगित करना, ठीक है। अब देखिए डिफर से हम लोग निकालते हैं डफर, क्योंकि defer sounds like duffer, defer sounds like duffer. Duffer लोग क्या करते हैं, वो हर काम को पोस्टपोन करते हैं, डिफर करते हैं। डफर लोग क्या करते हैं, हर काम को वो लोग डिफर करते हैं, पोस्टपोन करते हैं, स्थगित करते हैं, नहीं आज नहीं कल, आज नहीं कल, ऐसे करते हैं, ठीक है। तो डफर लोग क्या करते हैं, हर एक काम को डिफर करते हैं, पोस्टपोन करते हैं, स्थगित करते हैं, ठीक है।
बढ़ते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड आपका स्लांडर। स्लांडर और इसका मीनिंग है क्रिटिसाइज करना या निंदा करना, ठीक है, क्रिटिसाइज करना या निंदा करना। हम लोगों का अगला वर्ड जो है वो स्लांडर है। स्लांडर इसका मतलब है क्रिटिसाइज करना, निंदा करना, ठीक है। अब देखिए स्लांडर से हम लोगों ने निकाला कीवर्ड सिलेंडर, स्लांडर से हमने निकाला सिलेंडर। अब देखिए सिलेंडर की कीमत बार बार बढ़ाए जाने से जनता क्या है, सरकार की क्या कर रही है, क्रिटिसाइज कर रही है सरकार, सरकार को, ठीक है। जनता क्या कर रही है, सरकार को स्लांडर कर रही है, क्रिटिसाइज कर रही है, सरकार की निंदा कर रही है, ठीक है। क्यों कर रही है स्लांडर? जनता जो है वो सरकार को क्रिटिसाइज कर रही है, स्लांडर कर रही है, निंदा कर रही है। क्यों? क्योंकि सिलेंडर की जो कीमत है वो बढ़ाई गई है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले शब्द की तरफ। अगला शब्द है वेग। वेग और इसका मतलब है अनक्लियर, नेबुलस या अस्पष्ट। अगला शब्द है वो है वेग और इसका मतलब है अस्पष्ट, अनक्लियर, ठीक है। वेग से हम लोगों ने निकाला वेग यानी कि हवा का वेग, और हवा का वेग तेज होने के कारण, ठीक है, हर चीज़ें हमें क्या होती है, अस्पष्ट दिखाई देती हैं, वेग दिखाई देती हैं, ठीक है। वेग से हमने निकाला वेग यानी कि हवा का वेग, और हवा का वेग जितना तेज रहता है उतना ही हमें चीज़ें क्या होती हैं, वेग दिखाई देती हैं, अनक्लियर दिखाई देती हैं, अस्पष्ट दिखाई देती हैं, ठीक है। तो हमें चीज़ें क्या दिखाई देती हैं, वेग दिखाई देती हैं, यानी कि अस्पष्ट दिखाई देती हैं। क्यों? क्योंकि हवा का वेग तेज होता है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले शब्द की तरफ। अगला शब्द है आपका नोमैडिक। नोमैडिक और इसका मतलब है वांडरिंग या घुमक्कड़, ठीक है। शब्द हम लोगों का है नोमैडिक, जिसका मतलब है वांडरिंग या घुमक्कड़, ठीक है। अब नोमैडिक से हम लोग निकालते हैं मैड। देखिए नोमैडिक में छिपा है mad, M A D, mad. और मैड लोग क्या होते हैं, वो लोग वांडरिंग होते हैं, नोमैडिक होते हैं। मैड लोग क्या होते हैं, नोमैडिक होते हैं, यानी कि घुमक्कड़ होते हैं, वांडरिंग होते हैं, ठीक है। नोमैडिक कौन होता है, वांडरिंग कौन होता है, घुमक्कड़ कौन होता है, मैड लोग। मैड लोग क्या होते हैं, नोमैडिक होते हैं, वांडरिंग होते हैं, घुमक्कड़ होते हैं। बढ़ते हैं अगले शब्द की तरफ। अगला शब्द है मर्सी। मर्सी और इसका मीनिंग है काइंडनेस या दया। मर्सी दया, ठीक है। अब देखिए mercy sounds like Maharshi, mercy sounds like Maharshi, और महर्षि लोग जीवों पर दया दिखाते हैं यानी कि मर्सी दिखाते हैं।
मर्सी से हमने निकाला महर्षि, और महर्षि लोग क्या होते हैं, वो जीवों पर मर्सी दिखाते हैं, यानी कि दया दिखाते हैं, काइंडनेस दिखाते हैं। बढ़ते हैं अगले शब्द की तरफ। अगला शब्द है सलुब्रियस। सलुब्रियस और इसका मतलब है सलुब्रियस और इसका मतलब है हेल्दी या स्वस्थ, ठीक है। सलुब्रियस से कीवर्ड निकल के आएगा सल्लू, यानी कि सलमान खान। और सलमान खान कैसे हैं, वो सलुब्रियस हैं, यानी कि हेल्दी हैं, स्वस्थ हैं, ठीक है। सलुब्रियस कौन है, हेल्दी कौन है, स्वस्थ कौन है, सल, सल्लू यानी कि सलमान खान। बढ़ते हैं अगले शब्द की तरफ। अगला शब्द है मोटली। मोटली और इसका मीनिंग है मल्टी कलर्ड या रंग बिरंगा, ठीक है। हम लोगों का शब्द है वो है मोटली और इसका मतलब है मल्टी कलर्ड या रंग बिरंगा, ठीक है। अब देखिए मोटली में छिपा है मत ले, मोटली मत ले, मोटली मत ले, ठीक है। अब आप कल्पना करिए आप अपने दोस्त के साथ कपड़ा खरीदने जाते हैं, ठीक है, और वो मोटली कपड़े को पसंद करता है, ठीक है। आप अपने दोस्त के साथ कपड़ा खरीदने गए और आपके दोस्त ने मोटली कपड़े को पसंद किया, यानी कि मल्टी कलर्ड कपड़े को पसंद किया, रंग बिरंगे कपड़े को पसंद किया, और आपने उसको बोला कि ये तू मत ले क्योंकि ये मोटली है, ये कपड़ा जो है वो मोटली है, यानी कि मल्टी कलर्ड है, रंग बिरंगा है, ये अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। आपने अपने दोस्त को क्या कहा कि भाई ये मोटली है, ये रंग बिरंगा है, मल्टी कलर्ड है, ये अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। तो मोटली यानी मल्टी कलर्ड या रंग बिरंगा, ठीक है। नाउ टेस्ट योर मेमोरी, और बढ़ते हैं आप टेस्ट की तरफ और लगाते हैं एक छोटा सा टेस्ट और चेक करते हैं हमें कितना याद रहा, ठीक है। तो टेस्ट का पहला क्वेश्चन है वो है एबॉर्टिव। आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं, difficult to understand, experienced, unsuccessful, fail, unproductive और इनफर्टाइल, ठीक है। आपको अपना सही आंसर सेलेक्ट करना है। अबॉर्टिव साउंड्स लाइक अब और टीबी। अबॉर्टिव से हमने कीवर्ड निकाला था अब और टीबी, ठीक है। अब और टीबी देखोगे तो क्या हो जाओगे, अनसक्सेसफुल हो जाओगे, फेल हो जाओगे, असफल हो जाओगे, ठीक है। अबॉर्टिव अब और टीबी, अब और टीबी देखोगे तो क्या हो जाओगे, असफल हो जाओगे, फेल हो जाओगे। तो सही आंसर होगा option number third, unsuccessful, fail या असफल। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। टेस्ट का दूसरा क्वेश्चन है लेबोरियस, और यह एक एडजेक्टिव है। आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं, अपना सही आंसर सेलेक्ट करें। Laborious sounds like labour, laborious से हमने निकाला था लेबर, लेबोरियस लेबर। और लेबर लोग कैसे होते हैं, वो काफ़ी लेबोरियस होते हैं, हार्ड वर्किंग होते हैं, मेहनती होते हैं। लेबोरियस से हमने निकाला था लेबर, और लेबर कैसे होते हैं, हार्ड वर्किंग होते हैं, मेहनती होते हैं, यानी कि लेबोरियस होते हैं। लेबर क्या होते हैं, लेबोरियस होते हैं। ऑप्शन नंबर थर्ड सही होगा।
So thanks for watching this video. यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और कमेंट बॉक्स में हमें ये बताना ना भूलें आपने कितने प्रश्नों के सही उत्तर दिए।